Welcome back to our YouTube channel. आज हम लोग इस वीडियो में एक मई से जितने भी the Hindu editorial से इम्पॉर्टेंट वोकैब बनेंगे वो सारे वोकैब के बारे में डिस्कस करेंगे। यह वीडियो जो है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला वर्ड हमारा क्या है? रेटिफाई। रेटिफाई का मतलब होता है पुष्टि करना और रेटिफाई जो है एक वर्ब होता है। इसका सिनोनिम जो है कंफर्म हो जाएगा, अप्रूव हो जाएगा, सैंक्शन होता है। ये सब इसके इम्पोर्टेंट सिनोनिम्स बनते हैं। इसका एंटोनिम जो है रिजेक्ट हो जाएगा। अगला वर्ड हमारा क्या है? नेफेरियस। नेफेरियस का मतलब होता है कुटिल। जो कुटिल होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं? नेफेरियस कहते हैं। इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो ये हमारा एक एडजेक्टिव होता है। इसका सिनोनिम जो है विक्ड हो जाएगा, इविल हो जाएगा, सिनफुल हो जाएगा। ये सब सिनोनिम्स बनेंगे। इसका एंटोनिम जो है गुड हो जाएगा। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? हेजिमनी। हेजिमनी का मतलब होता है जो नायकत्व होता है उसको हम लोग हेजिमनी कहते हैं। इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें, हेजिमनी जो है एक नाउन होता है। इसका सिनोनिम्स क्या हो जाएगा? लीडरशिप हो जाएगा, डोमिनेंस हो जाएगा, डोमिनियन हो जाएगा। ये सब जो है इसके इम्पोर्टेंट सिनोनिम्स बनते हैं। इसका एंटोनिम जो है सेल्फ गवर्नमेंट हो जाएगा। अगला वर्ड हमारा क्या है? इनॉर्मिटी। इनॉर्मिटी का मतलब होता है दुष्टता। जो कैसा होता है, बहुत ही दुष्ट होता है, उसको हम लोग इनॉर्मिटी कहते हैं। इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो इनॉर्मिटी जो है एक नाउन होता है। इसका सिनोनिम जो है विक्डनेस हो जाएगा, बेसनेस हो जाएगा, ब्लैकनेस हो जाएगा। ये सब इसके इम्पोर्टेंट सिनोनिम्स बनते हैं। इनॉर्मिटी का एंटोनिम जो है गुडनेस हो जाएगा। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? अपेक्स। अपेक्स का मतलब होता है चरम सीमा पर होना, उसको हम लोग जो है अपेक्स कहते हैं। इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो अपेक्स जो है एक नाउन होता है। इसका सिनोनिम जो है क्लाइमेक्स हो जाएगा, कल्मिनेशन होता है, अपोथिसिस हो जाएगा, जेनिथ हो जाएगा, पीक हो जाएगा, टॉप हो जाएगा। ये सब जो है इसके इम्पोर्टेंट सिनोनिम्स बनेंगे। इसका एंटोनिम जो है नादिर हो जाएगा। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? एबोलिशन। एबोलिशन का मतलब होता है उन्मूलन, उसको हम लोग एबोलिशन कहते हैं। इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो यह एक नाउन होता है। इसका सिनोनिम जो है स्क्रैपिंग हो जाएगा, एंडिंग हो जाएगा, स्टॉपिंग हो जाएगा। ये सब इसके सिनोनिम्स बनेंगे। इसका एंटोनिम जो है रिटेंशन हो जाएगा। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? किंग कॉमिनेंट। किंग कॉमिटेंट का मतलब होता है संगत करने वाला। और किंग कॉमिटेंट जो है एक एडजेक्टिव होता है। इसका सिनोनिम जो है अटेंडेंस हो जाएगा और हमारा अकम्पनिंग हो जाएगा, एसोसिएटेड हो जाएगा। ये सब सिनोनिम्स बनेंगे। इसका एंटोनिम जो है अनरिलेटेड हो जाएगा। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? ट्रांजेंट। इंट्रांजेंट का मतलब होता है सैद्धांतिक। इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो ये हमारा एक एडजेक्टिव होता है। इसका सिनोनिम जो है अनकम्प्रोमाइजिंग हो जाएगा और हमारा जो है इनफ्लेक्सिबल हो जाएगा, अनबेंडिंग हो जाएगा। ये सब सिनोनिम्स बनेंगे। इसका एंटोनिम जो है कंप्लिएंट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन हमारा क्या है? ओराटोरिकल। ओराटोरिकल की बात करें तो इसका मतलब होता है जो ये भाषण संबंधी होता है उसको हम लोग ओराटोरिकल कहते हैं। इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो यह एक एडजेक्टिव होता है। इसका सिनोनिम जो है रिटोरिकल, रिटोरिकल हो जाएगा और हमारा ग्रैंडिलोक्वेंट हो जाएगा, मैग्नीलोक्वेंट हो जाएगा। इसका एंटोनिम जो है प्लेन स्पोकन बनेगा। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? सन। सन की बात करें तो यह एक वर्ब होता है। इसका मतलब होता है किनारा करना। इसका सिनोनिम जो है अवॉइड हो जाएगा, अवेड हो जाएगा, स्क्यू हो जाएगा। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट सिनोनिम्स बनेंगे। इसका एंटोनिम जो है एक्सेप्ट हो जाएगा। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? इनलाइवन। इनलाइवन का मतलब होता है हर्षित करना, उसको हम लोग इनलाइवन कहते हैं। इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो यह हमारा एक वर्ब होता है। इसका सिनोनिम जो है चीयर अप हो जाएगा, राइज समवन स्पिरिट्स हो जाएगा, अपलिफ्ट होगा। ये सब सिनोनिम्स बनेगा। इसका एंटोनिम जो है सबड्यू हो जाएगा। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? प्राग्मेटिक। प्राग्मेटिक का मतलब होता है कि व्यवहारिक, जो व्यवहारिक होता है उसको हम लोग प्राग्मेटिक कहते हैं। इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो ये हमारा एक एडजेक्टिव होता है। इसका सिनोनिम जो है प्रैक्टिकल हो जाएगा, मैटर ऑफ फैक्ट हो जाएगा, रियलिस्टिक हो जाएगा। ये सब सिनोनिम्स बनेंगे। इसका एंटोनिम जो है इम्प्रैक्टिकल हो जाएगा। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? एडवर्सरी। एडवर्सरी का मतलब होता है प्रतिद्वंदी, जो अपोनेंट का होता है उसको हम लोग एडवर्सरी कहते हैं। इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो यह एक नाउन होता है। इसका सिनोनिम जो है अपोनेंट हो जाएगा, रिवेल हो जाएगा, एनिमी हो जाएगा। ये सब इसके इंपॉर्टेंट सिनोनिम्स बनेंगे। इसका एंटोनिम जो है अली हो जाएगा। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? एफ्लिक्ट। एफ्लिक्ट का मतलब होता है पीड़ा देना। इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो यह एक वर्ब होता है। इसका सिनोनिम जो है ट्रबल हो जाएगा, बॉदर हो जाएगा, बर्डन हो जाएगा। ये सब सिनोनिम्स बनेंगे। इसका एंटोनिम जो है कंफर्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? सैनिसिज्म। सैनिसिज्म का मतलब होता है संदेहवाद जहाँ होता है उसको हम लोग सैनिसिज्म जो है कहते हैं। इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें, सिनिसिज्म जो है एक नाउन होता है। इसका सिनोनिम जो है सेप्टिसिज्म हो जाएगा, सेप्टिसिज्म होगा, डाउट होगा और हमारा डिस्ट्रस्ट होगा, ये सब सिनोनिम्स बनेंगे। इसका एंटोनिम जो है ऑप्टिमिस्ट हो जाएगा। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? इनकंसीवल। इनकंसीवल का मतलब होता है समझ से बाहर जो चीज़ें होती हैं उसको हम लोग जो है इनकंसीवेबल जो है कहते हैं। इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो यह एक एडजेक्टिव होता है। इसका सिनोनिम जो है बियॉन्ड हो जाए, बियॉन्ड बिलीफ होगा, अनबिलीवेबल हो जाएगा, इनक्रेडिबल हो जाएगा, ये सब सिनोनिम्स बनेंगे। इसका एंटोनिम जो है लाइकली हो जाएगा। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? हेफ्टी। हेफ्टी का मतलब होता है जो शक्तिशाली होता है उसको हम लोग हेफ्टी कहते हैं। इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो यह एक एडजेक्टिव होता है। इसका सिनोनिम्स पावरफुल हो जाएगा, वायलेंट हो जाएगा, हार्ड हो जाएगा। इसका एंटोनिम जो है फीबल बनेगा। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? ग्लेर। ग्लेर का मतलब होता है भाव चढ़ाना। इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो ग्लेर जो है एक नाउन होता है। इसका सिनोनिम जो है स्काउल हो जाएगा, ग्लोवर हो जाएगा, फ्राउन हो जाएगा। ये सब इसके इम्पोर्टेंट सिनोनिम्स बनेंगे। इसका एंटोनिम्स जो है स्माइल हो जाएगा। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? क्रिपल। क्रिपल का मतलब होता है खराब करना। इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो यह एक वर्ब होता है। इसका सिनोनिम जो है र्यून हो जाएगा, डिस्ट्रॉय हो जाएगा, वाइप आउट हो जाएगा, ये सब सिनोनिम्स बनेंगे। इसका एंटोनिम जो है बुस्ट हो जाएगा। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? बक। बक का मतलब होता है खंडन करना। इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो यह एक वर्ब होता है। इसका सिनोनिम जो है रेसिस्ट हो जाएगा, अपोज हो जाएगा, कंट्राडिक्ट हो जाएगा, ये सब सिनोनिम्स बनेगा। इसका एंटोनिम जो है एक्सेप्ट हो जाएगा। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? किंडल। किंडल का मतलब होता है प्रज्वलित करना। इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो यह एक हमारा वर्ब होता है। सिनोनिम्स इसका लाइट हो जाएगा, इग्नाइट हो जाएगा, सेट फायर टू हो जाएगा। इसका एंटोनिम जो है डाउज हो जाएगा। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? हॉस्पिटैलिटी। हॉस्पिटैलिटी का मतलब होता है सत्कार करना। और इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो हॉस्पिटैलिटी जो है एक नाउन होता है। इसका सिनोनिम जो है फ्रेंडलीनेस हो जाएगा, वेलकम हो जाएगा और हमारा हेल्पफुलनेस हो जाएगा। इसका एंटोनिम्स क्या बनेगा? अनफ्रेंडलीनेस जो है बनेगा।
नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? पार्टली। पार्टली का मतलब होता है आंशिक रूप से। इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो यह एक एडवर्ब होता है। इसका सिनोनिम जो है इन पार्ट हो जाएगा, पार्ट पार्टली हो जाएगा और हमारा समवाट हो जाएगा, पार्शियली हो जाएगा और इसका एंटोनिम्स क्या बनेगा? कम्प्लीटली हो जाएगा। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? कोहरेंस। कोहरेंस की बात करें तो यह एक नाउन होता है और इसका मतलब होता है स्थिरता यानी कंसिस्टेंसी। इसका सिनोनिम्स क्या बनेगा? कंसिस्टेंसी हो जाएगा, साउंडनेस हो जाएगा, ऑर्गेनाइजेशन हो जाएगा। ये सब इसके सिनोनिम्स बनेंगे। इसका एंटोनिम जो है इनकोहरेंस हो जाएगा। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? टॉक्सिक। टॉक्सिक का मतलब होता है जो चीज़ अप्रिय होती है उसको हम लोग टॉक्सिक कहते हैं। इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो टॉक्सिक जो है एक एडजेक्टिव होता है। इसका सिनोनिम जो है अनप्लीजेंट हो जाएगा, वेरी बैड हो जाएगा, हार्मफुल हो जाएगा। ये सब इसके सिनोनिम्स बनेंगे। इसका एंटोनिम जो है प्लीजेंट हो जाएगा। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? रिवोक। रिवोक का मतलब होता है रद्द करना। इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो यह एक वर्ब होता है। इसका सिनोनिम जो है कैंसिल हो जाएगा, रिपिल हो जाएगा, रिस्काइंड हो जाएगा। ये सब इसके सिनोनिम्स बनेंगे। इसका एंटोनिम जो है इंट्रोड्यूस हो जाएगा। वर्ड हमारा क्या है? स्पेसिफिक। स्पेसिफिक का मतलब होता है सटीक। इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो यह एक एडजेक्टिव होता है। इसका सिनोनिम जो है एग्जैक्ट हो जाएगा, एक्यूरेट हो जाएगा, प्रिसाइज हो जाएगा। इसका एंटोनिम जो है वैग्यू बनेगा। नेक्स्ट वर्ड हमारा है एजिटेशन। एजिटेशन का बात होता है आवेश और इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो एजिटेशन जो है एक नाउन होता है। इसका सिनोनिम जो है एंजाइटी हो जाएगा, परटर्बेशन हो जाएगा और हमारा डिस्क्वाइट हो जाएगा। इसका एंटोनिम जो है कामनेस हो जाएगा। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? बाइगॉन। बाइगॉन का मतलब होता है पुराना। इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें यह एक एडजेक्टिव होता है। इसका सिनोनिम जो है एंशिएंट हो जाएगा, पास्ट हो जाएगा, फॉर्मर हो जाएगा। ये सब इसके इम्पोर्टेंट सिनोनिम्स बनेंगे। इसका एंटोनिम जो है कंटेम्प्रेरी हो जाएगा। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है? स्टिमुलेट। स्टिमुलेट का मतलब होता है किसी को प्रेरित करना, इनकरेज करना, उस मोटिवेट करना, उसको हम लोग जो स्टिमुलेट कहते हैं। इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें यह एक वर्ब होता है। इसका सिनोनिम जो है इनकरेज हो जाएगा, प्रॉम्प्ट हो जाएगा, प्रोड हो जाएगा। ये सब सिनोनिम्स बनेंगे। इसका एंटोनिम्स क्या हो जाएगा? डिस्करेज हो जाएगा। Hope you found my video informative. Thanks for watching.